Hello friends, welcome back to my channel training and trick. मैं आज आप लोगों को contunity टेस्टर की कैसे चेक करते हैं वो मैं बताने वाला हूँ। यानी जैसा आपका पैनल में कॉन्टेक्टर है और एडन ब्लॉक है, वो सब चेक करना इस कंटिन्यूटी टेस्टर से चेक कर सकते हैं। पहले तो उससे चेक कर सकते हैं मल्टीमीटर। मल्टीमीटर कॉस्टली होता है, अगर मल्टीमीटर आपके पास नहीं है तो ये कंटिन्यूटी टेस्टर से आप चेक कर सकते हैं। मार्केट में बहुत ईजिली मिलता है, ये बीस से तीस रुपये में आपको मिल जाएगा। तो ये आप देख रहे हैं, ये कंटिन्यूटी टेस्टर है, ये सिर्फ कंटिन्यूटी बताएगा। इसको तभी चेक करना है जब ये पावर आपके पैनल में या भी जहाँ भी आप चेक कर रहे हैं तो करंट नहीं रहना चाहिए, सिर्फ ये कंटिन्यूटी बताएगा। जैसे मोटर में कंटिन्यूटी चेक करना है तो पावर को ऑफ कर देना है, यानी करंट नहीं रहना चाहिए, नहीं तो ये इसका बल्ब ख़राब हो जाएगा। इसके अंदर के पार्ट्स मैं दिखा रहा हूँ। ये स्प्रिंग है और ये दो बैटरी होती है। अगर जैसे अभी लाइट नहीं जल रहा है तो ये बैटरी को चेंज कर सकते हैं, रिप्लेस कर सकते हैं, तो ये फिर से काम करना शुरू कर देगा। ये तो अंदर हो गए इसका पार्ट्स। अभी मैं आप लोगों को चेक करके बताऊंगा panel ko Kaise check karte हैं। ये तो बैटरी लगा दिए, फिर दोबारा मैं ये फिट कर रहा हूँ। दोस्तों मैं एक चीज़ के लिए सॉरी बोल रहा हूँ क्योंकि मैं काफ़ी दिन से अपलोड नहीं कर रहा था वीडियो, तो इसके लिए मैं सॉरी कर बोल रहा हूँ। देखिए ये हो गया, अब इसको टच करेंगे तो ये लाइट ग्लो होगी। अभी मैं आता हूँ पैनल की तरफ। ये पैनल है, ये पुश बटन है, ये स्विच भी है। तो इसको हमें चेक करना है कि इसमें contunity आ रहा है या नहीं। ये पुश वाले बटन है, ये सब पैनल में। अब पैनल को खोलेंगे, अब इसके अंदर जो है ये N O N C switch लगा हुआ है। जब ये प्रेस करते हैं तो एन ओ से एन सी, एन सी से एन ओ होता है। अभी देखिए ये एन ओ था, जब जैसा मैं पुश किया तो एन सी हो गया, यानी ये लाइट ग्लो हो गया इसमें। अब यहाँ पे भी लिखा रहता है एन ओ एन सी लिखा रहता है। अब ये तो ब्लैक है, ब्लैक स्विच है, किसी में जो है रेड रहता है और ग्रीन रहता है। ग्रीन यानी जो है एन ओ हो गया और रेड जो है एन सी हो गया। और ये तो ब्लैक है तो यहाँ पे भी एन ओ एन सी लिखा रहता है। अगर नहीं भी लिखा है तो आप इसको चेक करके पता कर सकते हैं। अगर ये नॉर्मली ये आप लगाए, इसमें इसमें लगाए जिसमें मैं लगाया हूँ, अगर लाइट ग्लो नहीं कर रहा है तो एन ओ है, और फिर जैसा आप बटन पुश करेंगे तो ये लाइट ग्लो हो जाएगा, यानी एन सी हो जाएगा। ऐसे चेक करना है। और फिर आपको क्या चेक करना है, जैसे ये लाइट ग्लो हो रहा है, आपका जो है कोई भी मोटर नहीं चल रहा है वो बटन प्रेस करने से, तो ये वायर जो लगा हुआ है यहाँ पे, देखिए रोक रहा हूँ मैं वीडियो, ये वायर लगा है, वायर को जो है यहाँ से टाइट कर देना है। टाइट करेंगे तो वो मोटर ऑन हो जाएगी।
कभी कभी ये वायर जो है लूज़ रहता है। देखिए ये क्या है, अभी नॉर्मल एनसी है, यानी लाइट ग्लो कर रहा है। जैसे मैं लाइट बटन को प्रेस करूँगा तो ये लाइट बंद हो जाएगी, ये देखिए। तो इससे भी आप चेक कर सकते हैं। अब यहाँ पे सही है तो ये वायर को अगर वायर लूज़ रहेगा तो आपका भी कनेक्शन नहीं बताएगा, मोटर कोई भी ऑन नहीं होगी। तो फिर ये वायर जो है टाइट कर देना है आप लोगों को। ये एनसी है,
नीचे है।
ठीक है। अभी आप आइए, चलता हूँ मैं कॉन्टेक्टर की तरफ। ये panel का जो कॉन्टेक्टर है, panel के कॉन्टेक्टर ये फ्रंट में ये एक लगाया, एक ऊपर एक नीचे, जहाँ पे ये पावर है। अब इसको कॉन्टेक्टर चेक करना है, कंटिन्यूटी आ रही नहीं, ये मैनुअली इसको प्रेस करेंगे। ये सब आपको तभी करना है जब आपको panel ऑफ कर देना है, यानी इसमें सप्लाई नहीं रहना चाहिए, करंट नहीं रहना चाहिए, तब आपको चेक करना है। मल्टीमीटर में क्या रहता है, अगर सप्लाई रहेगा भी मल्टीमीटर से चेक कर सकते हैं। मल्टीमीटर बीप की आवाज़ आती है,
नीचे है।
ये देखिए लाइट ग्लो हो रहा है। जैसे मैं मैनुअली प्रेस कर रहा हूँ प्लंजर को, ये एडन ब्लॉक है, एडन ब्लॉक ये क्या है, अभी एन सी है, अभी प्रेस करें तो एन हो गई, यानी लाइट बंद हो गई। ये ऊपर जो लगा हुआ है दोस्तों कॉन्टेक्टर के ऊपर, ये इसको बोलते हैं एडन ब्लॉक। ये वही ऊपर वाला चेक कर रहा हूँ, ये देखिए, ये ये इसको प्लंजर बोलते हैं। प्लंजर जब ये ऑटोमेटिक चलता है तो ये चिपकता है, चिपक जाएगा तो सप्लाई ऑन हो, होती है।
सही है ना?
अभी मैं ए वन ए टू भी कर रहा हूँ, इसका जो कॉन्टेक्टर का कॉयल है इसको मैं चेक कर रहा हूँ। कॉन्टेक्टर का कॉयल जो इसमें लिखा रहता है ए वन ए टू, यानी कॉन्टेक्टर का कॉयल है। अगर कॉयल में सप्लाई नहीं आएगी तो ये प्लंजर काम नहीं करेगा। अभी इसका जो है लाइट ग्लो हो रही है, यानी कॉयल इसका ओके है।
चल रहा है ना?
ऐसे सारे कॉन्टेक्टर को हम चेक कर सकते हैं।
और दिखाना क्या?
जल रहा है कि नहीं, दिख रहा है कि नहीं?
हाँ हाँ दिख रहा था।
ये देखिए, अब इसको चेक कर रहे हैं। अब मान लीजिए सपोज ये जो है लाइट ग्लो हो रही है, ठीक है, फिर भी आपका मोटर है या कोई भी चीज़ है, कंपोनेंट नहीं चल रहा है, तो इसका जो ये वायर है लगा हुआ है, तो यहाँ से इसका बोल्ट है, यहाँ से उसको टाइट कर दीजिए। अगर लूज कनेक्शन रहेगा फिर भी ये पावर जो है उसको प्रॉपर तरीके से नहीं मिलेगा, मोटर जो है बंद होगी, चालू होगी। तो इसको जो है जब ऐसा प्रॉब्लम आए तो यहाँ पे कॉन्टेक्टर को, जैसा अभी मान लीजिए पानी का मोटर है तो उसको जो है यहाँ से टाइट कर दें, ऊपर और नीचे रहता है, इनपुट और आउटपुट दोनों को टाइट कर दें,
वो ना क्या?
ठीक है। अभी देखिए चेक कर रहा हूँ, फिर ऊपर भी देखिए, सबको चेक कर लेना है। कभी ऐसा प्रॉब्लम आए तो जैसे ये contunity टेस्टर है, ये आपको बहुत ही हेल्प देगा और ज़्यादा ये महंगा नहीं मिलता। आप पर्सनली जो है इसको जो है केयर कर सकते हैं, अपने पास रख सकते हैं। मान लीजिए कोई प्लांट में नहीं मिल रहा है मल्टीमीटर, तो ये सस्ता है, अपना जो है ये आपका काम हो जाएगा। आज की वीडियो में बस दोस्तों इतना ही, मिलता हूँ मैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में।